प्रॉब्लम ये है कि जो इसका ऑन ऑफ बटन है ये खराब हो चुका है। ये देखिए इसके ऊपर जो रबड़ लगी है ऐसे ही है, इसको हम प्रेस कर रहे हैं तो इसको कोई भी फर्क नहीं पड़ रहा है। तार को बदल के देख सकते हो, एक आप इस तरीके से करोगे और उसके बाद इस तरीके से बदल के देख लिया करो फ्रेंड, ठीक है। तो यहाँ पे लाइट जलनी चाहिए, तो ये देखिए यहाँ पे लाइट जल रही है इस ऑन ऑफ बटन की। तो ये बटन देखिए इस टाइप से दब चुकी है, इसके अंदर बिल्कुल भी ये उठ नहीं रही है, ऐसे अंदर से दब चुकी है। तो ये बटन हमारी खराब हो चुकी है। इस तरीके से हमें डालना है इसको, इस तरीके से आप डालोगे और ये वाला जो पॉइंट है आपका यहाँ पे। Hello everyone, welcome back my youtube channel technical jugaad Hindi में आपका एक बार फिर से स्वागत है फ्रेंड। मेरा नाम है राज और आज की वीडियो में फ्रेंड हमारे पास JY supar कंपनी की एक torch आई हुई फ्रेंड, और देखने में ये बिल्कुल ओरिजिनल सऊदीयन torch की तरह दिखाई देती है फ्रेंड। और इसकी जो ब्राइटनेस वगैरह है वो भी काफी अच्छी है, क्योंकि पर्सनली मैं भी इसको यूज कर रहा हूँ फ्रेंड। लेकिन इसके अंदर प्रॉब्लम ये है फ्रेंड कि जो इसकी ऑन ऑफ बटन है ये बहुत जल्दी खराब हो जाती है इस टाइप की torch के अंदर, ठीक है। तो आज की वीडियो में फ्रेंड मैं आपको यही बताऊंगा कि अगर आपके पास भी ऐसे JY supar या फिर किसी भी कंपनी की ऐसी सेम दिखने वाली torch हो फ्रेंड, तो उसकी अगर ऑन ऑफ बटन खराब हो गई हो तो आप कैसे उसे चेक करोगे, कैसे उसको रिप्लेस करोगे, सब कुछ आपको फुल डिटेल में बताने वाला हूँ। तो वीडियो को आगे स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूंगा फ्रेंड कि अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हो तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और घंटे के बेल आइकन पे क्लिक करें। तो चलिए फ्रेंड ज्यादा समय न गवाते हुए वीडियो को कंटिन्यू स्टार्ट करते हैं। तो ये देखिए फ्रेंड, जो इस torch के अंदर बटन है, ये ऑन ऑफ वाली बटन, ये बिल्कुल भी काम नहीं कर रही, यानी ये बटन अंदर से टूट गई है फ्रेंड, जिस वजह से ये बिल्कुल भी काम नहीं कर रही। इसको हम प्रेस कर रहे हैं तो इस, इसके अंदर कोई भी लाइट वगैरह नहीं जल रही। तो इसको हमें सबसे पहले फ्रेंड, अगर आपके पास इस टाइप की torch है तो सबसे पहले हम इसको खोलेंगे, ठीक है। अब इसका खोलने का तरीका थोड़ा सा ओरिजिनल वाली सऊदीयन torch से बिल्कुल अलग है फ्रेंड, ठीक है। तो अगर आपके पास ओरिजिनल सऊदीयन torch है फ्रेंड और उसके अंदर एलईडी की प्रॉब्लम, बटन की प्रॉब्लम, बैटरी की प्रॉब्लम या चार्जिंग की कोई भी प्रॉब्लम हो फ्रेंड, तो मैंने उस पर काफी सारी वीडियो बना रखी है अलग अलग पार्ट के अंदर, तो आप जाके हमारे youtube channel पे देख सकते हो फ्रेंड। और हो सकेगा तो मैं इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में सभी वीडियो का लिंक दे दूंगा फ्रेंड, और आप जाके उन वीडियो को देख सकते हो, अपनी प्रॉब्लम को रिपेयर कर सकते हो। तो देखिए फ्रेंड, सबसे पहले हम इसको यहाँ से खोलेंगे, क्योंकि यहाँ से ना ये चीजें खुलती है, तो इसको हम इजिली इस तरीके से खोलेंगे, ठीक है। ये देखिए इस तरीके से खुल जाते हैं यहाँ से। और इसके अंदर फ्रेंड इस टाइप का जो बैटरी आती है, जैसे कि मैंने आपको दिखाया भी हुआ था, ये पावर बैंक वगैरह में इस टाइप की बैटरी यूज होती है। इसके अंदर ये चीज़ थोड़ी सी अलग लगी हुई है, ठीक है। बाकी ये सेम उसी तरह की बैटरी है फ्रेंड। तो ये नॉर्मल सी बैटरी है, इसके अंदर कुछ लिखा नहीं है कितने एम्पेयर की है कितने की नहीं, ठीक है। तो चलो इसको हम साइड में रखते हैं। लेकिन बैकअप अच्छा दे रही है फ्रेंड, काफ़ी सारी torch के अंदर बैकअप भी नहीं देती और काफ़ी सारी torch के अंदर मैंने देखा बैकअप भी काफ़ी अच्छा होता है, ठीक है। तो दोनों चीज़ होती है, चाइनीज torch का कुछ पता नहीं होता।
और उसके बाद फ्रेंड ये जो इसका सर्किट यहाँ पे दे रखा है, ये जो पॉइंट है इसका, ये हमारा माइनस का है, ठीक है, जिसके साथ ये अटैच होके यहाँ पे ये चीजें इसके साथ अटैच हो जाती है, तो माइनस इसके साथ जुड़ जाती है और प्लस वाली सप्लाई का पॉइंट ये है, ठीक है। तो अगर आपकी चार्जिंग वगैरह ठीक से नहीं हो रही तो आपको अगर चार्जिंग वगैरह चेक करनी है फ्रेंड, तो चलिए इसी वीडियो के अंदर मैं आपको बता दूं कि कैसे आपको चार्जिंग वगैरह की अगर प्रॉब्लम है तो आप इस तरीके से चेक कर सकते हो। फिर उसके बाद हम बटन की भी रिलेटेड प्रॉब्लम आपको बताएंगे, ठीक है। तो देखिए फ्रेंड, अगर आपकी torch चार्ज ना हो तो सबसे पहले आपको क्या करना है, अपनी पिन को चेक करना है। कई बार क्या होता है कि हमारी पिन के अंदर ही प्रॉब्लम होती है, कई बार ये जो इसके अंदर मिट्टी वगैरह डस्ट वगैरह आ जाती है तो प्रॉपर करंट नहीं जा पाता। तो सबसे पहले आपको अपने चार्जिंग पिन को चेक करना है। अब चेक करने के लिए सिंपल सा तरीका ये है फ्रेंड कि आप इस तरह की कोई भी एलईडी लें, कि छोटी बड़ी कोई भी हो, ठीक है। और आपको क्या करना है, इस एलईडी के अंदर एक लेग बड़ी होती है, एक छोटी होती है फ्रेंड। तो जो हमारी बड़ी वाली लेग है ये हमारी प्लस की है और छोटी वाली हमारी माइनस की है। और अगर आपके पास कोई पुरानी एलईडी है फ्रेंड तो उसके अंदर हो सकता है दोनों लेग बराबर हो, तो आप सिंपली इस तरीके से तार को बदल के देख सकते हो। एक आप इस तरीके से करोगे और उसके बाद इस तरीके से बदल के देख लिया करो फ्रेंड, ठीक है। तो यहाँ पे लाइट जलनी चाहिए, तो ये देखिए यहाँ पे लाइट जल रही है, इसका मतलब क्या है, ये जो हमारी प्रोब है यहाँ तक वोल्टेज आ रहा है, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड हम क्या करेंगे, सिंपली इसको यहाँ पे लगाएंगे और उसके बाद हमें क्या चेक करना है, उसके बाद हमें यहाँ पे देखना है कि यहाँ पे वोल्टेज आ रहा है कि नहीं आ रहा। अब इसको चेक करने के लिए फ्रेंड इस तरीके से हम एक ये जो हमारी प्लस वाली है तो ये हमारी एलईडी की प्लस है और ये माइनस है, ठीक है। और ये हमारा इसका माइनस पॉइंट है और ये प्लस है फ्रेंड। तो इस तरीके से हम इसको टच करेंगे और देखेंगे लाइट जलेगी कि नहीं जलेगी। यहाँ पे वायर थोड़ी छोटी पड़ रही है फ्रेंड। तो ये देखिए फ्रेंड, जैसे ही मैं इसको टच कर रहा हूँ तो यहाँ पे लाइट बिल्कुल अच्छे तरीके से ग्लो कर रही है। इसका मतलब ये है कि हमारी ये बैटरी भी अच्छे तरीके से चार्ज हो रही है। तो इस तरीके से फ्रेंड आप पिन लगा के इस तरीके से चार्जिंग चेक कर लिया करो कि वोल्टेज आ रही है कि नहीं आ रही, ठीक है। अब सिंपली हम इसको निकालेंगे। अब इसके अंदर बटन की प्रॉब्लम है फ्रेंड, तो बटन की प्रॉब्लम को हम इस तरीके से देखेंगे। तो हमें क्या करना है, सिंपली इसको आगे से भी खोलना पड़ेगा। इस तरीके से हम खोलेंगे इसके अंदर और यहाँ से फ्रेंड क्या है कि हमें इसको यहाँ से वायर को हटाना पड़ेगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप जब भी इसको सोल्डरिंग हटाएं इसके अंदर तो आपको यहाँ पे कलर देख लेना है ध्यान से, या फिर आप कहीं निशान लगा सकते हो फ्रेंड उस तरीके से, ठीक है, ताकि आपको याद रहे। क्योंकि अगर आप वायर को इधर उधर कर दोगे तो इसकी जो हो सकता है इसकी लाइट ना जले, फिर या लाइट जलेगी तो इसके अंदर जैसे दो मोड है, एक कम लाइट का एक ज़्यादा लाइट का, तो वो ठीक से काम ना करे। तो इस तरीके से आप याद रख सकते हो फ्रेंड किसी चीज़ में निशान लगा के। तो अब क्या है फ्रेंड, इसके अंदर हमें इसको सर्किट को बाहर निकालना है। तो बाहर निकालने के लिए सर्किट को हमें इस वायर को यहाँ से हटाना पड़ेगा, ठीक है। तो सिंपली हम यहाँ से वायर को हटाएंगे सोल्डर आयरन की मदद से।
ठीक है, तो ये चीज़ें हमें करनी ही पड़ेंगी फ्रेंड। यहाँ से वायर को हटाना ज़रूरी है, नहीं तो ये सर्किट आपको बाहर नहीं निकलेगा और जब तक ये चीज़ बाहर नहीं निकलेगी तो हम इसके बटन वगैरह को चेक नहीं कर पाएंगे। ठीक है, तो इस तरीके से ये हमने हटा दिया है और ये हमारी एलईडी अलग हो गई है। अब सिंपली क्या करेंगे फ्रेंड, हमें इसको ऐसे निकाल लेना है, ये बड़े आराम से निकल जाएगी। इस वायर को यहाँ से ये देखिए इस तरीके से बाहर आ गई और ये इसका पूरा का पूरा सर्किट बाहर आ गया है फ्रेंड। अब सिंपली हम इसको खोल के देखेंगे। ठीक है, ये हमारी कॉपी सऊदियन torch के अंदर का सर्किट है फ्रेंड। तो ये देखिए फ्रेंड, सिंपल सा सर्किट है। खोलने के बाद कुछ इस टाइप का सर्किट निकला है इसके अंदर। यहाँ पे ये ऑन ऑफ बटन लगी हुई है, यहाँ पे चार्जिंग पॉइंट है फ्रेंड और ये चार्जिंग का प्लस पॉइंट है। यहाँ से एक वायर गई हमारे इस पिन पे क्योंकि ये बैटरी का प्लस पॉइंट है और यहीं से एक वायर निकल के हमारे बटन के अंदर चली गई है। ठीक है, अगर हम बैक साइड बात करें तो ये इस कनेक्टर के यहाँ पे एक पत्ती निकली हुई है इस साइड, ये देखिए यहाँ पे, और ये इस साइड निकली हुई है, तो ये हमारी माइनस सप्लाई का है। ठीक है, जिसको टच होके हमारी पूरी बॉडी ग्राउंड हो जाती है फ्रेंड। तो बात करें फ्रेंड अगर ऑन ऑफ बटन की, तो ये बटन देखिए इस टाइप से दब चुकी है, इसके अंदर बिल्कुल भी ये उठ नहीं रही है, ऐसे अंदर से दब चुकी है, तो ये बटन हमारी खराब हो चुकी है फ्रेंड। तो इसकी जगह हम अब नई बटन को यूज करने वाले हैं। तो हमारे पास सेम ऐसे ही बटन है फ्रेंड, तो हम इसको इसके अंदर लगाएंगे। तो आप देखिए कैसे इसको जोड़ना है ध्यान से। तो ये देखिए फ्रेंड, ये हमारे पास न्यू बटन है। ठीक है, और एक चीज मैं आपको और बता दूं फ्रेंड कि इसके अंदर दो तीन मॉडल के बटन आते हैं, जिसके अंदर क्या होता है कि ये जो ऊपर वाला पॉइंट है ये थोड़ा सा छोटे साइज का होता है और एक इस टाइप का है जो थोड़ा सा लंबा है। अब हमें इसके अंदर नहीं पता कि इसके अंदर कैसा है, वो तो या तो इसको खोल के देखें इसकी लंबाई कैसी है। ठीक है, बाकी साइज सेम है इसका, अगर आप इसके अंदर फिट करना चाहोगे तो ये फिट हो जाएगा। लेकिन बात है इस वाले पिन की, अगर ये ऊपर आ जाती किसी तरीके से तो हम इसको नाप लेते। फिलहाल हमें क्या करना है, सिंपली क्या करेंगे फ्रेंड, इस वाली पिन को हम ऐसे उठा लेंगे जैसे इसके अंदर उठी हुई है। ठीक है, इस तरीके से हम इसको ऊपर उठाएंगे और इस पॉइंट को भी हम ऊपर की तरफ करेंगे। ठीक है, ये इस तरीके से आ गया। अब यहाँ पे हम सेम वायर को जोड़ लेंगे फ्रेंड। और इसके अंदर एक चीज आपको ध्यान रखनी है, ध्यान से देखिए कि आपको पेस्ट लगानी है और सोल्डर आयरन आपका बिल्कुल गर्म होना चाहिए फ्रेंड। ठीक है, कि अगर आप इसके अंदर थोड़ा सा सोल्डर टच करो तो तुरंत इसके अंदर पकड़ ले, क्योंकि अगर आप ज्यादा देर तक इसके अंदर आयरन को टच करोगे तो ये प्लास्टिक पिघल जाएगा और ये आपकी बटन वैसे ही खराब हो जाएगी। ठीक है, तो ये देखिए फ्रेंड, हम इसको पहले यहाँ पे लगा लेते हैं पेस्ट को। उसके बाद फ्रेंड हमें क्या करना है, सोल्डर की इसकी लेयर पहले से थोड़ी सी लगा देनी है ताकि इसके अंदर जल्दी से सोल्ड हो जाए। तो ये कुछ इस तरीके से देखिए, ये ध्यान देने वाली बातें हैं फ्रेंड, क्योंकि इसके अंदर ही है काफी लोग गलती करते हैं। तो ऐसे बस आपका रांगा बिल्कुल गर्म होना चाहिए, टच करने पे ये सोल्डर वायर ऐसे लेयर चढ़ जानी चाहिए। ठीक है, इसको आप पहले से ऐसे लगा के रखा करो ताकि वायर वगैरह इसके अंदर जल्दी जोड़ सको आप। और ये मैंने यहाँ पे लगा दिया है। तो अब सिंपली फ्रेंड हम इस वायर को निकाल देते हैं, रेड वाली को इस तरीके से हमने निकाल दिया। अब हमें उसी तरीके से वायर को जोड़ लेना है। अब यहाँ पे देखिए थोड़ा सा हम रांगा लेंगे, इसको सोल्डर वायर भी बोलते हैं फ्रेंड, कुछ लोग रांगा भी बोलते हैं, तो आपके एरिया में क्या बोलते हैं हमें ज़रूर कमेंट करके बताएं, ठीक है। तो ये हमने एक वायर को जोड़ दिया। उसके बाद यहाँ पे दो वायर निकली है फ्रेंड, तो इसको भी हम इसी तरीके से निकाल लेंगे, दो वायर को ये हमने निकाल लिया फ्रेंड, और इसको भी हम सिंपली उसी तरीके से जोड़ देंगे, ठीक है। तो ये देखिए फ्रेंड, मैंने वायर को जोड़ लिया है, यहाँ पे रेड वायर को और यहाँ पे रेड और ग्रीन वायर को, ठीक है। तो सिंपली हमें इस तरीके से इसको रखना है और यहाँ पे आप देखोगे फ्रेंड तो यहाँ पे इस बटन का ये साइज बना रखा है यहाँ पे, ठीक है। तो आपको सिंपली इसके ऊपर रख के प्रेस कर देना है, ये यहीं पे सेट हो जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से हम इसको चारों तरफ से देख के इसको फिर प्रेस करेंगे। तो ये देखिए इस तरीके से प्रेस कर दिया और ये अपनी जगह पे सेट हो गया है। अब सिंपली हमें इसको पैक करना है फ्रेंड। तो ये इसके ऊपर की बॉडी है, तो इसको हम इस तरीके से फिट करेंगे। आपको ये कॉर्नर साइड से डालने हैं ये लोग, ठीक है। तो आपको ध्यान से करना है, ये लोक वगैरह ना टूटे फ्रेंड, नहीं तो पैक नहीं होती है फिर ठीक से। इस तरीके से हमें इसको प्रेस कर देना है। और ये देखिए फ्रेंड, इस तरीके से ये कुछ पैक हो चुका है। अब सिंपली क्या करना है, इस वायर को हमें इस तरीके से मोड़ लेना है, ठीक है। तो इसको अब इसके अंदर डालने से पहले फ्रेंड इसके अंदर एक चीज आपको निकालनी पड़ेगी। तो इसके अंदर देखिए फ्रेंड दो चीजें होती है, एक प्लास्टिक लगा होता है इसके अंदर, मैं आपको निकाल के दिखा दूं इस तरीके से। तो ये जो प्लास्टिक है फ्रेंड, इसको आपको निकालना पड़ेगा, ठीक है। ये जो प्लास्टिक है इसका, इसको आपको निकालना पड़ेगा। और इस रबड़ को भी मैं एक बार खोल के दिखा दूं। तो इसके अंदर एक और प्लास्टिक है फ्रेंड, आप देखोगे ध्यान से तो इस प्लास्टिक को फ्रेंड मैंने थोड़ा सा कट कर लिया है ताकि ये बिल्कुल सही साइज का हो जाए, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि जो इसके अंदर ऑन ऑफ बटन लगी हुई थी फ्रेंड, तो इसका जो साइज था बटन का, ये जो इसका साइज था बटन का, ये थोड़ा सा नीचे था, यहाँ तक था, ठीक है। और ये इतना ऊपर उठा हुआ है, तो इसके अंदर एक प्लास्टिक लगा हुआ था, तो मैंने उस प्लास्टिक को कट कर दिया है, ठीक है, थोड़ा सा। तो वो सेम चीज वैसे की वैसे बन गई है। हमने यहाँ से प्लास्टिक को कम कर दिया और उसके बाद हमने इसको यहाँ पे ऐसे फिट कर देना है। तो देखिए अब सिंपली हमें क्या करना है, इस वायर को सबसे पहले इसके अंदर डालना है। इस रबड़ को आप ऊपर से भी डाल सकते हो या पहले से भी डाल सकते हो, तो आपकी मर्जी है। तो यहाँ पे हम सिंपली क्या करेंगे, क्योंकि ये वाली बटन हमारी यहाँ पे आएगी, तो सिंपली इस तरीके से हमें डालना है इसको। इस तरीके से आप डालोगे और ये वाला जो पॉइंट है आपका यहाँ पे आएगा, ठीक है। ये अपनी जगह पे फिट हो गया है। अब सिंपली क्या करना है फ्रेंड, इस वाले बटन को आपको इस तरीके से इसके अंदर डालना है और ये यहाँ से आप डाल के इसको थोड़ा सा प्रेस करोगे तो ये बटन भी ऊपर से ही फिट हो जाएगी, इसके अंदर कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है।
थोड़ी सी आपको ऐसे घुमाना पड़ेगा और ये अपनी जगह पे फिट हो गया। तो ये देखिए फ्रेंड, जैसे मैं इसको प्रेस कर रहा हूँ तो आपको आवाज़ सुनाई दे रही होगी, ठीक है। तो ये बिल्कुल अच्छे तरीके से काम कर रहा है, कोई भी दिक्कत नहीं है। तो इसी तरीके से फ्रेंड हमें जुगाड़ करना पड़ता है, थोड़ा सा देखना पड़ता है। हमने इस प्लास्टिक को हटा दिया और उसके अंदर जो प्लास्टिक लगा हुआ था उसको थोड़ा सा कट कर दिया है, ठीक है। तो वो आपको आइडिया दे के धीरे धीरे थोड़ा सा कट करके लगाना है, ठीक है। तो इसको अब हम साइड में रखते हैं। अब इस एलईडी के अंदर फ्रेंड हम वायर को जोड़ते हैं, ठीक है। तो इस वायर को मैं जोड़ लेता हूँ फ्रेंड, फिर आपको आगे दिखाता हूँ कैसे ये काम करेगी कि नहीं करेगी। तो ये देखिए फ्रेंड, इसके अंदर मैंने वायर को जोड़ दिया है। जिस तरीके से पहले वायर जोड़ी थी वैसे ही हमने जोड़ दिया फ्रेंड। अब इसको हम पैक कर लेते हैं आगे से और इसको अब हम उसके अंदर जोड़ के देखते हैं फ्रेंड कि ये ऑन हुई कि नहीं हुई, इसका बटन वगैरह काम कर रहा है कि नहीं कर रहा। तो इसको भी हम सिंपली इसके अंदर सेल को डाल देते हैं। तो इसको हम इस तरीके से आराम से घुमाएंगे और इसको सेट करेंगे। देखिए फ्रेंड, मैंने इसको अच्छे से पैक कर लिया है। अब इसको हम बटन को ऑन करके देखते हैं फ्रेंड कि हमारी लाइट, ये बटन काम कर रहा है कि नहीं कर रहा। तो ये देखिए फ्रेंड, इसकी लाइट जल चुकी है, बिल्कुल अच्छे तरीके से ये काम कर रही है। जैसे कि इसके दो मोड थे, दोनों मोड काम कर रहे हैं, ठीक है। तो इसकी बटन अच्छे से वर्किंग कर रही है फ्रेंड, इसके अंदर कोई भी दिक्कत नहीं है। तो इस तरीके से फ्रेंड, अगर आपके पास भी कोई इस टाइप की टॉर्च वगैरह हो, अगर आपके पास सेम बटन वगैरह ना हो, तो आप थोड़ा सा उसके अंदर घुमाव फिराव करके अपना काम कर सकते हो फ्रेंड। और मैंने देखिए आपके सामने ही इसकी थोड़ी सी जो बटन था वो थोड़ा सा बड़ा था, तो मैंने किस तरीके से कट वगैरह करके इसको रिपेयर किया है, ठीक है। तो इस वीडियो से रिलेटेड आपका कोई भी सवाल है या जवाब है, कुछ आप मुझसे पूछना चाहते हैं तो जरूर कमेंट करें। तो आशा करता हूं फ्रेंड आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी, और अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई हो फ्रेंड तो जरूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और घंटे के बेल आइकन पे क्लिक करें।